अब मैं आपको अनार के छिलकों के गुन बताता हूँ अनार के छिलकों ऐसे करके ठेक देते हैं बाद वो नहीं करना चीए जिनके दर्थ तोरे हो और खाशी भी इनको जिनके दाथ नाओ इनको इतना गेश कौन बिगाड़ेगा सब के छपतो हो अना जिनके गेश हो उस डंडी को लो उसमें डालो और बैंगर की जैसे घुमा लो उसको वो पक जाए जब उस पे पाउडर करके और अना मिक्सी में पीछ लो और जिनके गेश नहीं होता किसानों में वो भी देखते हैं उनके पाल भी तो फून होता है लोग और बड़े आद्म भी ऐसे कर सकते हैं कि छिलकों को दूर से और भी अच्छा सुखेंगे तरपाल बचा लो उसके इसको डाल दो और यह सूख जाएंगे जब इसको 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 पाउडर काली मिर्ट पाउडर करके फिर पीछ लो अब मैं आपको इसके जूश के गुन बताता हूं इसके जूश से इसके जूश से इना इसकी इन अच्छे होती है इसके जूश से इना जिल का दोला नहीं पड़ता है इससे खून बढ़ता है और उनिका मैं बार बार बता रहा हूं कि इनका जूर वो पाउडर करके बोई पी सकते उनको पाने में डालो पी लो हूं कि अ उनका जूर रहा हूं करके बोईρέ करके बता है